Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, ये आपके सामने fully automatic washing machine है Samsung की इन्वर्टर मॉडल, और ये जो है फ्रंट लोड washing machine. इसमें की जो है डायरेक्ट ड्राइव मोटर का यूज़ किया है। तो मैं इसके आपको हर एक पार्ट, स्पेयर पार्ट जो भी इसमें कैसे वर्किंग करते हैं, कैसे इसमें Testing करते हैं, मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा। आपको करना है इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेना है, जिससे कि मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन दूँ वो अच्छे से समझ आ जाए। वैसे क्या है, इन्वर्टर मॉडल washing machine होती है, उसमें एक मोटर होती है, एक गियर बॉक्स होता है, ठीक है। बट इसमें क्या है, डायरेक्ट ड्राइव मोटर है इसमें, और बेल्ट वगैरह का यूज़ नहीं होता है, गियर बॉक्स का यूज़ नहीं होता, जो कुछ होता है ये मोटर ही वर्क करती है। तो इसकी मैं वैसे बस इसमें मोटर थोड़ी डिफरेंट है, बाकी हर एक washing machine में सेम ही रहते हैं, spare part same ही, testing सेम ही वर्किंग रहती है। मैं आपको सब एक एक चीज़ एक्सप्लेन कर दूंगा, आपको बस इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है और स्किप नहीं करना है, वीडियो को कंप्लीट देखना है, जिससे कि आपको अच्छे से जो भी मैं आपको बताऊँ अच्छे से समझ आ जाए। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना है। अगर फ्रंट लोड washing machine है तो उसका क्या डोर होता है, सामने से ओपन होता है। अगर आपकी टॉप लोड washing machine उसका ऊपर से डोर ओपन होता है। बस इतना डिफरेंट होता है, बाकी सारा कुछ सेम होता है। तो सबसे पहले आपको Testing बताऊंगा कि इसकी वर्किंग बताऊंगा, इस स्पेयर पार्ट में कैसे वर्क करते हैं, कैसे अगर कोई भी चीज़ आपकी फॉल्ट हो जाती है तो आप उसको कैसे टेस्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इसके हीटर के बारे में बताता हूँ। ये क्या है, मशीन मैंने ओपन कर रखी थी, इससे पहले मैंने और वीडियो अपलोड किए, तो आप जाके वो देख लें, आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहेंगे।
मीटर जो है क्वान्टिटी के सेट करें।
क्योंकि इसमें क्या है, डिसबैलेंस की दिक्कत थी, ड्रम बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन कर रहा था, तो इसमें ये दिक्कत आई थी। इस वजह से मैंने सोचा कि आपको एक वीडियो दूंगा कंप्लीट, आपको अच्छे से बता दूंगा हर एक की Testing, तो इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या है, सबसे पहले मैं आपको हीटर को चेक करके दिखाऊंगा। इसका जो हीटर होता है, इसका जो एलिमेंट होता है वो आप कैसे चेक कर सकते हैं, और एलिमेंट के पास में एक सेंसर होता है, जो सेंसर कैसे चेक कर सकते हैं, सेंसर क्या काम करता है, ठीक है।
मीटर जो है क्वान्टिटी के सेट करें।
ये सब चीज़ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता दूंगा। आज इसमें जो एलिमेंट होता है वो क्या काम करता है, पानी को हीट करता है, बस इतना काम होता है। अगर ये ख़राब हो जाता है तो आप उसको कैसे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है, मीटर मीटर को क्वान्टिटी की रेंज पे सेट करेंगे तो वहाँ पे क्या है, आपकी जो वैल्यू शो होना चाहिए वो थर्टी वन, थर्टी टू इस तरीके से वहाँ पे शो होना चाहिए।
छोड़ो दोनों बढ़ाओ।
अगर थर्टी वन शो हो रही है तो आपका हीटर ओके है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर जो एलिमेंट है वो ओके है, एकदम अच्छे से वर्क कर रहा है। अगर इससे वैल्यू कम शो हो रही है या वैल्यू शो नहीं हो रही तो आपका जो एलिमेंट है वो ख़राब है। अच्छा, एक चीज़ और है, यहाँ पे क्या है, कुछ एलिमेंट ऐसे हैं किलो पे भी सेट करके चेक किए जाते हैं और कुछ ऐसे होते हैं क्वान्टिटी की रेंज पे सेट करके चेक किए जाते हैं। तो आप इस चीज़ को दोनों में आप देख लें कि वो ऐसा है जो रेजिस्टेंस होगी इन्वर्टर मॉडल के फ़िलहाल जो भी हैं वो आपके क्वान्टिटी की रेंज पे सेट करके चेक किए जाते हैं एलिमेंट जो भी वो fully automatic washing machine में यूज होते हैं। अब बात करते हैं इसके सेंसर की। सेंसर अगर आपका ख़राब होता है तो आप उसको कैसे चेक कर सकते हैं। तो सेंसर क्या है, आप मीटर ले मीटर को इसमें क्लोम पे सेट करके उसके बाद यहाँ पे इस दोनों नोब को यहाँ पर लगाएंगे। तो यहाँ पे क्या है टेन इलेवन इस तरीके से रेजिस्टेंस होना चाहिए, यहाँ पर वैल्यू होना चाहिए क्लोम जो है टेन या इलेवन। अच्छा एक चीज़ और है, ये जो है गर्मियों में इतनी सी होगी, अगर सर्दी होगी तो वहाँ पे ट्वेंटी मतलब प्लस हो जाएगी, ट्वेंटी रेजिस्टेंस होगी यहाँ पर, ट्वेंटी वन या ट्वेंटी टू इस तरीके से यहाँ पे रेजिस्टेंस होगी अगर सर्दी होगी तब। अगर आप गर्मियों में इसको चेक कर रहे हैं सेंसर को, इस सेंसर को, तो वहाँ पे क्या है टेन या इलेवन होगी। तो इस कंडीशन में आपका सेंसर ओके, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये काम होता है। सेंसर जो होता है वो फीडबैक के लिए होता है। अगर सेंसर आपका सेंस नहीं करेगा तो वहाँ पे क्या होगा, आपकी पीसीबी में एरर आना स्टार्ट हो जाएगा। पीसीबी जो है फिर एरर देगी, फिर आपकी मशीन ऑन नहीं होगी। ये वर्किंग होती है इन दोनों की, मैंने ये दोनों वर्किंग आपको बता दी। उसके बाद मैं आपको चेकआउट करके दिखाऊंगा आपका जो प्रेशर स्विच होता है, प्रेशर स्विच क्या काम करता है, इसको आप टेस्ट कैसे कर सकते हैं। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, प्रेशर स्विच जो होता है वो आपका फाइव डी सी वोल्ट पे चलता है, चाहे आपकी washing machine नॉन इन्वर्टर हो या फिर इन्वर्टर मॉडल, उससे कोई दिक्कत नहीं है, बट सेम वर्किंग रहती है और सेम Testing रहती है। तो यहाँ पे क्या है, ये जो है इन्वर्टर मॉडल Washing Machine, तो यहाँ पे जो इसका प्रेशर स्विच है उसकी वर्किंग क्या है, ये वाटर लेवल को सेंस करता है, पानी को सेंस करता है, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर मशीन आपकी चलती है। आप चाहें तो मैनुअली भी सेलेक्ट कर सकते हैं, पानी अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, या फिर आप जो प्रोग्राम सेट करते हैं वो उसके अकॉर्डिंग पीसीबी सेंस करके पानी को फिलअप कर लेती है। तो ये जो प्रेशर स्विच होता है इसका काम ये होता है, अगर ये वाटर लेवल को सेंस नहीं करेगा तो वहाँ पे एयर कोड शो होगा, आपकी मशीन ऑन नहीं होगी। अगर इसमें कोई दिक्कत होती है तो मशीन ऑन नहीं होगी। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम होगी तब आप उसको कैसे चेक कर सकते हैं वो भी आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको देख लें कि अगर इसमें कोई फॉल्ट है, अगर ये वाटर लेवल सेंस नहीं कर रहा है, हो सकता है इसके जैक में कार्बन नीट एंड क्लीन कर दें। अगर बहुत ज़्यादा कार्बन है उसको साफ़ कर दें। आप चाहे पेट्रोल की मदद से साफ़ कर सकते हैं, थिनर की मदद से साफ़ कर सकते हैं, वरना रेगमाल या रेती से साफ़ कर सकते हैं। अच्छे से इसका जो कार्बन है वो साफ़ कर देंगे, कार्बन की ज़्यादा दिक्कत आती है। या फिर आपका पाइप जो होता है ड्रम से अटैच होता है, ये कट जाता है, तब ये सेंस नहीं कर पाता है, इसी वजह से आपकी मशीन प्रॉपर तरीके से प्रोग्राम को नहीं ऑपरेट कर पाती है। तो आप इस चीज़ का भी ध्यान रखें, ए टू जेड ये सारी चीज़ चेक कर लें। उसके बाद एक नोप लगी होती है ड्रम में, जहाँ पे ये जो जो आप देख रहे हैं ये प्रेशर स्विच का पाइप अटैच होता है। अगर इस नोब में डस्ट आ जाती है तब भी ये प्रोग्राम को क्या है रिस्टार्ट कर देता है बार बार, और प्रोग्राम पूरा ऑपरेट नहीं होता है। तो आप उसको देख लें, नोब में जो है डस्ट नहीं होना चाहिए, गंदगी नहीं होना चाहिए, उसको नीट एंड क्लीन कर दें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। प्रेशर स्विच जो है आप टेस्ट कैसे कर सकते हैं, चेकिंग कैसे कर सकते हैं, सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा कि पीसीबी सप्लाई ऑट कर रही है पीसीबी प्रेशर स्विच को या फिर नहीं। तो आप क्या करें, मीटर को डीसी वोल्ट पे सेलेक्ट करें, उसके बाद वहाँ पे एक नो बीच में रखेंगे, एक साइड से रखेंगे, तो वहाँ पे 2.5 डीसी वोल्ट्स होंगे। इसी तरीके से दोनों तरफ आप देख लेना, एक बीच में रखेंगे, एक साइड से रखेंगे, तो वहाँ पे क्या है 2.5 डीसी वोल्ट्स होना चाहिए। अगर पीसीबी सप्लाई ऑट कर रही है तो आपकी पीसीबी ओके, आपकी जो फॉल्ट है वो आपके पीसी जो आपका प्रेशर स्विच है उसको आप रिप्लेस कर दें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उसके बाद बात करते हैं कि आपका जो फ्रंट लोड Washing Machine का जो डोर लॉक होता है उसको आप कैसे चेक कर सकते हैं, उसको आप कैसे Testing कर सकते हैं, तो मैं आपको वो कंप्लीट गाइड कर दूंगा इसमें प्रैक्टिकली। सबसे पहले आप ये समझें कि इसकी वर्किंग क्या है। जब ये फ्रंट लोड Washing Machine में जब तक डोर नहीं लगेगा तो वहाँ पे क्या है, पानी सारा आपका आउट होगा जो आपकी मशीन में, और ये काम नहीं करेगी, मशीन आपकी नहीं चलेगी। यहाँ पे एरो को एरो कोड शो हो जाएगा। हर एक कंपनी का अलग अलग एरो कोड है। जो Samsung में वो डीसी एरो कोड से, तो डीसी ज़्यादातर एरो कोड शो होता है, मतलब डोर लॉक का डीएल भी होता है कुछ वॉशिंग मशीनों में। तो यहाँ पे क्या है, अगर आपकी Washing machine में डोर लॉक नहीं लगेगा तो वो प्रॉपर तरीके से डोर बंद नहीं हुआ। ये काम होता है डोर लॉक का कि डोर को बंद कर दे अच्छे से। तो यहाँ पे क्या है, अगर डोर लॉक आपका ख़राब है तो आप उसको कैसे Testing कर सकते हैं। तो ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या है, एक पे एक पे मतलब एक नंबर पे वन है और जो सेकंड वाला है उस पर थर्ड है और जो थर्ड वाला है उस पर टू है। तो ये चीज़ आप समझ लें पहले। तो एक पे आपको न्यूट्रल देना है और जो थर्ड वाला है उस पर आपको फेस देना है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, एक पे न्यूट्रल, थर्ड वाले पे जो बीच में है उसमें आपको फेस देना है। तो उसके बाद जो आपकी सप्लाई होगी वो आप जब चेक करेंगे इन दोनों पे तो यहाँ पे क्या है 220 वोल्ट शो होना चाहिए एसी वोल्ट, ठीक है। उसके बाद जब ये बंद होता है, डोर लॉक जब बंद हो जाता है आपका, उसके बाद ये जो सप्लाई होती है तीन नंबर से ये आ जाती, ये आपकी आ जाती है दो नंबर पे। तो उसके बाद आप इस पर चेक करेंगे तो यहाँ पे देख रहे हैं आप 220 वोल्ट आ रहे हैं। तो इस तरीके से ये काम करता है डोर लॉक आपका जब ऑन ऑफ होता है तब इस तरीके से ये काम करता है डोर लॉक, क्योंकि जब दूसरे नंबर पे जाती है उसके बाद इसका डोर लग जाता है, पीसीबी मतलब पीसीबी जो है सप्लाई आउट करती है डोर लॉक को। जब डोर लॉक लग जाता है वो पीसीबी सेंस कर लेती है, वहाँ पे डोर लॉक आपका लग जाता है। तो इस तरीके से ये आप चेकिंग कर सकते हैं डोर लॉक की। उसके बाद आपको चेक करना है कि आपके जो इनलेट बॉल लगे होते हैं Washing machine में, जो इससे पानी अंदर जाता है Washing machine के, तो यहाँ पे क्या है, अगर आपकी Washing machine इन्वर्टर मॉडल होगी तो वहाँ पे 12 डीसी वोल्ट पे वर्क करता है इनलेट बॉल, या फिर 15 डीसी वोल्ट पे वर्क करता है। अगर कुछ नॉन इन्वर्टर है तो वहाँ पे क्या है 220 वोल्ट पे ही वर्क करता है। और कुछ इन्वर्टर मॉडल Washing machine ऐसी भी हैं वहाँ पे भी इनलेट बॉल 220 वोल्ट पे ही वर्क करता है। तो यहाँ पे क्या है, आपको जो वर्किंग है इसकी ये है कि आपका जो इनलेट बॉल है पानी को अंदर मशीन की करता है, इसी के जरिए से पानी अंदर जाता है। इसमें एक मैग्नेटिक मोटर लगी होती है, वो पानी को अंदर करती है, इसमें फिर आपकी पूरी Washing machine में पानी जाता है। अगर इसमें पानी नहीं जाता तो आपका फ़िल्टर नीट एंड क्लीन कर लें, हो सकता है फ़िल्टर डस्टी हो तो फ़िल्टर आप रिप्लेस कर दें, या फिर आपकी टैप बंद है आप टैप को ऑन कर दें, पहले देख लें कि टैप ऑन है या फिर नहीं है। सबसे पहले आपको टैप ऑन देखना है, फिर फ़िल्टर, उसके बाद आपको देखना है कि आपका अगर इनलेट बॉल वर्क नहीं कर रहा है तो वहाँ पे क्या फॉल्ट है। तो उसके बाद आपको मीटर लेना है, मीटर को 220 वोल्ट पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको इस तरीके से यहाँ पे लगाना है। तो आप देख रहे हैं वोल्टेज 220 आ रहे हैं, तो यहाँ तक अगर वोल्टेज आ रहे हैं तो आपकी पीसीबी जो है सप्लाई आउट कर रही है। अगर पीसीबी सप्लाई आउट नहीं करती है तो आपका पीसीबी में दिक्कत है, अगर पीसीबी सप्लाई आउट कर रही है तो आपके इनलेट वॉल्व में फॉल्ट है, तो आप इनलेट वॉल्व जो है उसको रिप्लेस कर दें, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। अब बात करते हैं ड्रेन मोटर की। ड्रेन पंप जो नीचे लगा होता है, जो स्पिन से पहले पानी को आउट करता है, जितना ही गंदा पानी होता है सारा आउट कर देता है, उसके बाद स्पिन मोटर स्पिन मोड पे चलती है ये Washing machine. तो यहाँ पे क्या है, ये जो मोटर होती है, कुछ वो जो नॉन इन्वर्टर Washing machine है उनमें क्या है 220 वोल्ट पे चलती है, जो इन्वर्टर मॉडल होती है उनमें क्या है बारह डी सी वोल्ट या पंद्रह डी सी वोल्ट पे ये चलती है मोटर। तो यहाँ पे क्या है, मैं डायरेक्ट जो है इसका जो काम होता है, पहले आप ये समझ लो, इसका जो काम होता है वो ये होता है पानी को आउट करना होता है बस, और कुछ नहीं होता है, इतना ही काम होता है। उसके बाद ये जो होती है इसमें मतलब ड्रम जो है घूमने लगता है, स्पिन मोड पे ये चलने लगती है। जब तक पानी आउट नहीं हुआ तब तक ये दिक्कत आएगी। अगर पानी आउट नहीं होता है तो हो सकता है आपका जो ड्रेन पंप है वो ख़राब है, इसी वजह से ये दिक्कत आ रही है, या फिर आपका जो ड्रेन पंप है उसके अंदर बहुत ज़्यादा कचरा है। इस तरीके से आप इसको ओपन कर सकते हैं। उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या है, बहुत ज़्यादा कचरा निकल रहा है, इसी वजह से पानी आउट नहीं होता है। तो आप इसको पहले नीट एंड क्लीन कर दें, उसके बाद इसको दोबारा लगा दें उसके तरीके से, और फिर उसके बाद आप इस पर मोड पे डालेंगे तो पानी सारा आउट हो जाएगा। उसके बाद भी अगर पानी आउट नहीं हो रहा है तो आप क्या करें, दो वायर लें, उस पर दोनों थिम्बल इधर लगाएं, उसके बाद 220 वोल्ट दें। तो उसके बाद आप देख रहे हैं मोटर हल्की सी खिसक रही है, इस वजह से इससे आप चेक कर सकते हैं 220 डायरेक्ट वोल्टेज चेक दे के 220 आप डायरेक्ट दे सकते हैं। पहले आपको देख लेना है स्टिकर पे कि डी सी है या फिर ए सी है, उसी के हिसाब से आपको वोल्टेज से चेक करना है। तो इस तरीके से आप ड्रेन मोटर भी चेक कर सकते हैं।
बताऊँगा। तो यहाँ पे जो हॉल सेंसर है इसको कैसे आप ओपन कर सकते हैं, इसके दो स्क्रू लगे होते हैं। पहले सबसे पहले आपको इसको ओपन करना और ये वर्किंग क्या करता है सब कुछ मैं आपको प्रैक्टिकली बता दूंगा। तो यहाँ पे जो हॉल सेंसर होता है वर्किंग ये करता है कि इसका जो आप देख रहे हैं जो इस तरीके से लगा होता है, इसमें क्या दो लॉग लगे होते हैं और इसमें जैक लगा होता है जो पीसीबी से जैक निकल के आता है, एक आपका मोटर पे जाता है, एक हॉल सेंसर पे जाता है। तो ये जो हॉल सेंसर होता है तो इसमें जो वर्किंग होती है वो स्पीड को कंट्रोल करता है। उसमें दो सेंसर लगे होते हैं वो मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे क्या होता है, इसकी स्पीड देखता है कि इस, इसमें कमांड जो देता है मोटर को, उसी के अकॉर्डिंग ये मोटर चलती है। ये हॉल सेंसर पूरा काम करता है। ये स्पीड को देखना, स्पीड को लो मीडियम हाई करना, प्लस इस जो कमांड देता है फीडबैक के लिए होता है ये हॉल सेंसर, और इससे मोटर रन करती है। तो इस तरीके से ये काम करता है। यहाँ पे क्या है, ओ बी और जो राइट हैंड साइड में पिन होती है वो होती है आपकी कॉमन, और जो बीच में होती है वो ग्राउंड वायर होती है, मतलब फीडबैक के लिए होती है। और यही फीडबैक मतलब पीसीबी को होती है, उसी के हिसाब से ये जो स्टेटस होता है इसका जो मोटर होती है वो चलता है, और जो मोटर है इसी ऐसे ही वर्क करती है। तो मैं आपको सबसे पहले इसकी जो मोटर है मोटर Testing करना दिखाऊंगा। इसके क्या होता है, यू बी डब्ल्यू होते हैं, तो आप यू बी डब्ल्यू जो होते हैं वो कैसे Testing कर सकते हैं वो मैं प्रैक्टिकली बताऊंगा, और इसकी शॉर्टेज आप कैसे चेक कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा कि आप इसकी शॉर्टेज जो होती है। तो आपको करना है मीटर लेना है, मीटर को क्वान्टिटी की रेंज पे सेट करना है। उसके बाद क्या होगा, दोनों नोब लेना है। जब आप दोनों लो नोब लेंगे उसके बाद एक नोब एक साइड पर रखेंगे तो यहाँ पे क्या होता है, जो भी रेजिस्टेंस होगी वो सेम होना चाहिए, अप डाउन नहीं होना चाहिए। अगर अप डाउन होती है तो आपकी जो मोटर है वो ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। तो ये जो है इस तरीके से लगता है, मैं दोबारा आपको बता रहा हूँ कि आप इस तरीके से इसको लगा देते हैं। और इसके बाद यू डब्ल्यू ए, तो आप देखें यहाँ पे एक नोब रखें यहाँ पे, तो यहाँ आप देख रहे हैं जो इसकी रेजिस्टेंस है वो मतलब क्वांटिटी में हमने सेट किया है सत्रह सौ हो रही है। तो तीनों में सेम होना चाहिए, डिफरेंट नहीं होना चाहिए। अगर डिफरेंट होगी तो आपका जो मोटर है वो उसकी बेंडिंग ख़राब होने होती है, ये दिक्कत आती है। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप तीनों में सेम है, इसी तरीके से आप चेक कर सकते हैं। और बाकी मैं आपको अब एक चीज़ और इसकी बॉडी से मतलब टच करके दिखाऊंगा step by step U B W तीनों। अगर यहाँ पे अलार्म का साउंड आता है तो आपकी जो मोटर है वो ख़राब है। तो इस तरीके से आप मोटर चेक कर सकते हैं। बाकी मैंने आपको वर्किंग जो है वो भी बता दी इसकी कि वर्क ये कैसे करती है, मतलब ये जो होती है वर्किंग कैसे करती है। अब मैं हॉल सेंसर आपको मतलब बताऊंगा कि आप कैसे चेक कर सकते हैं। तो हॉल सेंसर, हॉल सेंसर जो आप चेक करेंगे तो आपको क्या करना है, मीटर लेना है, मीटर को उसके बाद किलो पे सेट करना है। तो वहाँ पे क्या है, कॉमन से आप ए या बी पे लगाएंगे तो वहाँ पे क्या होगा, दस किलो ओम्स होगा आपके मीटर पे, ठीक है, दस किलो ओम। तो वहाँ पे अगर मीटर पे दस किलो ओम्स होता है तो आपका इस कंडीशन में आपका जो सेंसर है वो ठीक है। दोनों सेंसर आप इसी तरीके से ए और बी दोनों इस तरीके से चेक कर सकते हैं। एक नोब आपको कॉमन पर रखना है, एक ए पे या फिर एक बी पे, तो दोनों को, दोनों की वहाँ पे रेजिस्टेंस होगी सेम होना चाहिए। अगर दस दस है तो आपका जो हॉल सेंसर है ए बी दोनों ठीक है। और ए और बी ऐसा भी होता है कि ए पहले भी हो और ए बाद में भी हो सकता है, ऐसा भी है। तो आप इस तरीके से इसको Testing कर सकते हैं। किसी जो सेंसर होता है किसी में चार पिन होती है, किसी में पाँच पिन होती है। जिसमें पाँच पिन होती है उसमें बीच का खाली रहता है, बट यूज जो होता है चार का ही होता है, बीच का खाली रहता है। तो आप इस तरीके से इसको Testing कर सकते हैं, इस तरीके से इसको चेकिंग कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना।
अगर ये आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर न्यूज़ विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि यहाँ पे क्या ऐसी तरीके की वीडियो आपको मिलती रहेंगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब मैं दो, और अगर आपको इस तरीके का और वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। तो फ्रेंड्स ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर न्यूज़ विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you for watching.